स्टूडेंट्स, Straight Line का एक क्वेश्चन करेंगे आज के क्लास में। इलेवेंथ क्लास Miscellaneous Exercise का Question Number 22। क्वेश्चन क्या है? A ray of light passing through the point one comma two. एक लाइट रे पॉइंट वन टू से पास कर रही है, reflects on the X axis, और वो लाइट रे X एक्सिस से रिफ्लेक्ट होके at the point, point A पे, और जो reflected ray है passes through the point five comma three, तो फिर वो फाइव कोमा थ्री से पास कर रही है। Find the coordinate of A. तो करते हैं एक्सप्लेन क्वेश्चन क्या है। देखो, एक light ray point one two, one comma two से आ रही है ये, और ये point A पे मिलती है X एक्सिस को, और फिर यहाँ से वो रिफ्लेक्ट होके फाइव कोमा थ्री से पास कर रही है। तो मान लेते हैं ये वाला जो पॉइंट है वन कोमा टू, और यहाँ पे कहीं ले लेते हैं फाइव कोमा थ्री, ठीक है। तो अब हमें ये ए पॉइंट फाइंड करना है। तो सबसे पहली बात तो ये है ए पॉइंट के कोऑर्डिनेट क्या होंगे, x कोमा जीरो, क्योंकि X एक्सिस पे है तो x कोमा जीरो, तो x comma zero be the point on X axis, ठीक है। अब हमें ये ए पॉइंट फाइंड करना है, तो क्या करते हैं हम, सबसे पहले एक नॉर्मल ड्रॉ कर लेते हैं एन। तो सभी को पता है कि ये वाला एंगल और ये वाला एंगल इक्वल होंगे बाय लॉ ऑफ रिफ्लेक्शन, ठीक है। तो A N be the normal, तो क्लियरली Angle P A N equal to angle Q A N और हमने इसको थीटा मान लिया। बाय लॉ ऑफ रिफ्लेक्शन मर्जी है आपकी, लिखना लिख सकते हो। अब क्या करेंगे देखो, अब आपको क्या करना है, पहले हम निकाल लेते हैं slope A Q. A P, A Q का स्लोप क्या होगा, three minus zero upon five minus x. और अगर हम इसको इन टर्म्स ऑफ एंगल निकालें तो ये एंगल 90 है और ये थीटा है, तो ये वाला एंगल कितना हो गया 90 माइनस थीटा। अब किसी भी लाइन का जो एक्स एक्सिस के साथ एंगल होता है उसके टेन को उस लाइन का स्लोप कहते हैं। तो ये हो गया three upon five minus x equal to cot theta. इसको हम फर्स्ट इक्वेशन डाल देते हैं। अब हम निकालते हैं स्लोप ए पी। तो ए पी का स्लोप कितना होगा, two minus zero upon one minus x equal to, in terms of angle निकालते हैं तो देखते हैं ये 90 और ये थीटा, तो एक्स एक्सिस के साथ एंगल हो गया 90 प्लस थीटा। देख सकते हो 90 नॉर्मल का और ये प्लस थीटा, तो पी ए का एक्स एक्सिस के साथ हो गया 90 प्लस थीटा, तो two upon one minus x equal to minus cot theta, तो minus two upon one minus x equal to cot theta. बस फ्रॉम फर्स्ट एंड सेकंड यहाँ पे कर देता हूँ, तो two upon minus two upon one minus x equal to three upon five minus x. तो एक्स की वैल्यू निकाल लेते हैं, चेक कर लेते हैं कुछ गलती तो नहीं है। Five x equal to thirteen, तो एक्स की वैल्यू आ गई थर्टीन बाई फाइव। तो इसका मतलब जो ए पॉइंट है वो कोऑर्डिनेट क्या हो गए, thirteen by five comma zero. ये हमारा आंसर आ गया। ठीक है, तो उम्मीद है आ गया होगा सभी को समझ में। तो ये मिसलेनियस एक्सरसाइज का क्वेश्चन था, मैं लिख भी देता हूँ।
टेंथ चैप्टर की मिसलेनियस का Question Number 22। ठीक है, थैंक यू वेरी मच।